Hello guys, welcome to Graphic Tees by Parag. I do graphic designing for the T-shirts. So हमने अभी तक के वीडियो में देखा है कि आपको फ्रेम किस तरह से सिलेक्ट करना है, उसके बाद आपको कोटिंग किस तरह से करना है, सस्ते से सस्ता एक्सपोजर यूनिट कैसे बनाना है, और लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि आपको single station 4 colour machine market में कितने रुपए तक मिल सकती है अच्छे क्वालिटी वाली। तो हमारे इस वीडियो का मेन motive है कि अभी आपने ये सब चीज़ें सीख लिए, समझ लिए, अब आपको t-shirt खरीदना है। तो आपको दुकानदार के पास जाना है, दुकानदार को क्या कहना है तो आपको वो अच्छी क्वालिटी की t-shirt दे। तो आप मेरे हाथ में कुछ t-shirt देख रहे हो, तो अगर मैं इस t-shirt को एक्सप्लेन करना चाहूँ कि मेरे हाथ में कौन सी t-shirt है तो मैं किस तरह से बोलूँगा, तो मैं बोलूँगा इसे कि मेरे हाथ में जो t-shirt है वो 180 GSM pre shrink colour fastening and bio wash T shirt है। तो ये सब चीज़ें मैं आपको समझाऊंगा क्या होता है स्टेप बाय स्टेप, और आपको ये सब चीज़ें ध्यान से सुनना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको अगर अपनी ब्रांड बनाना है, मीन्स मैं अगर यहाँ रेफरेंस भी दूंगा कुछ t-shirt का, t-shirt business का, जैसे bewkoof.com है गई वेबसाइट हो गई, उसका souled store करके एक वेबसाइट है, काफ़ी बड़ी वेबसाइट है, वो किस तरह से t-shirt अपनी सेल आउट करते हैं और उनका जो आप अगर डिस्क्रिप्शन पढ़ोगे उनका तो उसमें ये सब चीज़ें आपको मिलेगी। कोई लाइक्रा का यूज़ करता है, 2% लाइक्रा एंड ऑल that, मैं वो चीज़ें आपको समझाने की कोशिश करूँगा। तो हम स्टार्ट करते हैं 180 GSM क्या होता है। तो 180 GSM का मीनिंग होता है कि अगर आप एक स्क्वायर मीटर का कपड़ा लेते हो, एक कपड़ा है समझ ले कि एक स्क्वायर मीटर का कपड़ा है, तो उस एक स्क्वायर मीटर के कपड़े में 180 ग्राम आपको कॉटन मिलेगा। अगर कोई बोलता है 180 ग्राम क्या है, तो उस 180 GSM क्या है, तो 180 GSM is nothing but the 180 gram cotton per square metre. ठीक है, तो वो समझ में आ गया सिंपल। कोई बोलता है कि 160 ग्राम 160 GSM की t-shirt हमारे पास है, कोई बोलता है 220 GSM की t-shirt है। तो जितना ज़्यादा GSM की आप t-shirt लोगे तो आपका जो कंफर्ट रहेगा t-shirt का वो उतना अच्छा होते जाता है, और वो t-shirt उतनी महंगी भी मिलती है आपको। तो कोई बोलता है 220 GSM की t-shirt है, तो समझ जाए कि उसकी t-shirt की क्वालिटी और कंफर्ट जो रहेगा आपको थोड़ा ज़्यादा मिलेगा। तो 160 वाली t-shirt आपको थोड़ी सस्ती मिलेगी मार्केट में, और जो जितना हायर एंड पे जाएंगे वो 220 GSM की t-shirt थोड़ी आपको महंगी मिलेंगी। उसके सब सेकंड इस पे आता हूँ मैं कि मैंने यूज़ किया था bio wash. Bio wash क्या होता है, देखो, और एक चीज़ है कि कलर फास्टनिंग भी यूज़ किया था, तो आपको bio wash और कलर फास्टनिंग में चीज़ समझने की ज़रूरत है। तो 180 GSM की t-shirt आपको 90 रुपये में भी मिल जाएंगी और 120 रुपये में भी मिल जाएंगी। बट कुछ चीज़ें होती है कि इस कॉटन t-shirt को 180 GSM को और अच्छा क्वालिटी इसको इंप्रूव करने के लिए कुछ प्रोसेस की जाती है, तो वो प्रोसेस के लिए वो एडिशनल कॉस्ट लेते हैं। जैसे bio wash is nothing but another process. तो अगर 180 GSM की इसने t-shirt बना लिया, कपड़ा बना लिया, एक बड़ा वाला कपड़ा बना लिया उनने, तो उसको वो प्रोसेस करते हैं bio wash. तो वो क्या करते हैं, ऑर्गेनिक केमिकल लेते हैं, उस ऑर्गेनिक केमिकल में उस 180 GSM के कपड़े को वॉश करते हैं। तो वॉश करने के बाद क्या होता है कि इस जो कपड़ा रहेगा, जो भी फैब्रिक रहेगा, उसके ऊपर जो कॉटन्स के धागे निकले रहते हैं या फिर रफ कॉटन होता है, वो उसको वॉश आउट कर देता है।
bio wash में उसको क्या करेगा, जो एक्स्ट्रा कॉटन, जो रफ कॉटन निकला हुआ रहता है, रुइया जो उसे बोला जाता है, वो वॉश आउट कर देगा उसको। सेकंड चीज़, इसको ग्लॉसी टेक्सचर देगा वो, एक ऐसी सिल्की टेक्सचर जो होता है, एक चमकदार टेक्सचर इस T-Shirt को मिलेगा। और साथ में उसको इस T-Shirt को वो क्या करेगा, सॉफ्ट करेगा। तो bio wash होना बहुत ज़रूरी है। तो bio wash के तीन फायदे बहुत है। एक तो आपको वो जो रुइया वगैरह होती है उसे वॉश कर देता है, कपड़े को सॉफ्ट बना देता है और एक ग्लॉसी लुक देता है, एक सिल्क लुक देता है, ठीक है। उसके बाद उसको तीसरी चीज़ फास्टनिंग की बात बोल दूँ तो फास्टनिंग काफ़ी सिंपल है। फास्टनिंग में क्या होता है कि कलर फास्टनिंग में क्या होता है कि जब वो डाइंग करते हैं, कपड़ा जो वाइट होता है कॉटन, उसको वॉश करते हैं, फिर वॉश करने के बाद उसको डाई वगैरह करते हैं, तो जो कलर होता है, जैसे मेरे हाथ में ये पीली कलर की t-shirt है, तो कलर फास्टनिंग का मीनिंग क्या हो गया इसमें कि इस t-shirt का जो येलो कलर का t-shirt का जो कलर है, आप इसको कितना भी वॉश कर लो, 10 वॉश कर लो, 100 वॉश कर लो, इसका जो कलर है वो फेड आउट नहीं होगा, कलर जैसा का तैसा रहेगा। इसको आप धूप में लेके जाओ या आपको इसको वॉश करो तो फिर भी 2% पकड़ा ही जाता है कि 2% थोड़ा कलर निकल ही जाता है। एक श्रिंकेज होता है, प्री श्रिंक, हाँ ये टर्मिनोलॉजी भी यूज़ करना बहुत जरूरी है, प्री श्रिंक। तो आपको वो भी पूछना है दुकानदार को ये प्री श्रिंक है क्या। प्री श्रिंक मीन्स क्या कि इसको वो पहले ही ट्रीटेड कर, इस t-Shirt को पहले ही उसको प्री श्रिंक ट्रीटमेंट मिल जाती है, तो क्या करता है कि इसका जितना साइज रिड्यूस होना हो, जो श्रिंक होना हो, वो ऑलरेडी वो कर चुके रहते हैं। तो मीन्स आप जब कस्टमर को ये t-shirt बेचेंगे तो उसके तरफ से आपको कंप्लेंट नहीं आएंगी कि भाई अब मैंने t-shirt तो एक्सेल के लिए थी पर अभी ऐसा लग रहा है कि वो लार्ज साइज की t-shirt हो गई। तो प्री श्रिंक होना भी बहुत जरूरी है। तो ये 5 क्वालिटी है जो आपको ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। 180 GSM की मिनिमम आप t-shirt खरीदिए, कोशिश कीजिए। उसके बाद आपको bio wash t-shirt होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आपको कलर फास्टनिंग ऑब्वियस है, और उसके बाद प्री श्रिंक होना बहुत ज़रूरी है, कलर फास्टनिंग, प्री श्रिंक, ये चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है। और जैसे जैसे आप एडिशनल ये चीज़ें डिमांड करोगे दुकानदार से, तो आपको देखोगे कि वो 90 रुपये की जो आपको t-shirt दे रहा था सिर्फ 180 GSM वाली, उसकी कॉस्ट सडनली 135 रुपीज़ तक चली गई है। तो ये चीज़ होते हैं जो किसी भी t-shirt की कॉस्ट बढ़ाने के लिए जिम्मेदार होते हैं। तो ये चीज़ें समझ में आ गई। अब बात करते हैं हम फिटिंग की। फिटिंग की मीन्स अगर आप bewkoof.com या सोलमेट वेबसाइट पे अगर जाते हो तो आप देखोगे कि उनके कुछ चार्ट्स होते हैं। तो आपको रेगुलर, जैसे मैं बताना चाहता हूँ, रेगुलर फिट साइज़ होता है, उसके बाद होता है एक स्लिम फिट साइज़ होता है, और दूसरा एक मोर कंफर्ट साइज़, या फिर उसको बोले कि एक्स्ट्रा, थोड़ा एक्स्ट्रा लार्ज साइज उसे बोला जाता है, एक्स्ट्रा लार्ज साइज होता है। तो डिपेंड करता है आपकी बॉडी किस तरह से, आपका बॉडी स्ट्रक्चर किस तरह से, तो उस तरह से कस्टमर आपका सिलेक्ट कर सकता है। पर आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है। अब मुझे पूछेंगे सर आपने ये सब चीज़ें तो बता दी, हमको कोई वेंडर का नाम भी बता दो, उससे हम डायरेक्ट खरीद ले। तो ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता मैं आपको बताता हूँ मेरे साथ क्या हुआ था। तो मैंने भी ऐसे स्टार्टिंग में मैं भी नया था, मुझे पता नहीं था, मैंने 10 से 15 वेंडर के साथ कॉन्टैक्ट किया और फाइनली जिसका प्राइस मुझे अच्छा लगा उससे मैंने t-shirt खरीदा। खरीदने के बाद मैंने देखा कि मेरे से एक गलती हो गई, मैंने बहुत जोश जोश में आके उससे बढ़िया टोटल मिला के 150 t-shirt खरीद लिया था अलग अलग कलर्स के। उसमें ये लेडीज़ टॉप भी थे लड़कियों के, और अपनी रेगुलर टी शर्ट्स भी थी जो लड़कों मेंस यूज़ करते हैं वो रेगुलर टी शर्ट भी थी। बट मैंने एक चीज़ गौर की कि उसने जो मुझे माल दिया था वो प्रॉपर नहीं था। ऐसे एक वेंडर के साथ नहीं हुआ, बहुत सारे वेंडर के साथ हुआ है। तो वो क्या करता है कि आप एक्सेल साइज़ की टी शर्ट ही लो, एक्सेल साइज की टी शर्ट में भी आपको रेगुलर फिट बोलने के बाद भी आपको वो अलग अलग साइज़ दे देगा। पर मैं वो फिटिंग की बात नहीं कर रहा हूँ जो बाकी वेबसाइट बोलते हैं कि स्लिम फिट है, broad side, no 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 no, मैं उसको रेगुलर साइज़ की टी शर्ट ही मंगाता, उसने अलग अलग टी शर्ट दे दिए। किसी का कलर, मैं ब्लैक टी शर्ट ही लिया तो ब्लैक कलर का कलर ही अलग अलग था, कोई फेड हुआ टाइप का कलर दिख रहा है, कोई एक्स्ट्रा ग्लॉसी लुक वाला टी शर्ट दिख रहा है। तो मैं फेडअप हो गया था इन सब चीज़ों से कि भाई ये क्या चीज़ है, इतना पैसा ले लिया, 20-30 हज़ार की टी शर्ट लेके आए हो, क्या हुआ। तो ये चीज़ आपके साथ नहीं होनी चाहिए। तो इससे आपको बचना है तो क्या करना है, आपको वेंडर को कॉन्टैक्ट करना है, और वेंडर को कॉन्टैक्ट करने के बाद आपको 5 टी शर्ट बुलाना है, मिनिमम 5 t shirt बुलाना है। 5 भी बुला सकते हैं, 10 भी बुला सकते हैं, आपका जितना भी बजट हो। और 5 टी शर्ट बुलाने के बाद आपको सेम साइज़ की टी शर्ट बुलाना है, जैसे एक्सेल हो तो सिर्फ एक्सेल की, लार्ज हो तो सिर्फ लार्ज साइज़ की टी शर्ट बुलाना है। और उसके बाद आपको सेम कलर की ही टी शर्ट बुलाना है, ब्लैक बुलाना तो सिर्फ ब्लैक, रेड बुलाना तो सिर्फ रेड। याद रखिए ये बात बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होगा कि जब आप इस टी शर्ट को, जब आपको ये डीलर होगा आपके घर आएगा, जब आप इसके ऊपर प्रिंट करोगे तो आपको ये 5 टी शर्ट को आप कंपेयर कर सकते हैं एक दूसरे के साथ कि भाई ये मिक्स माल तो नहीं दे रहा मुझे। ये कभी कभी वेंडर क्या करते हैं, कुछ गिरा हुआ माल होता है लो क्वालिटी का, जैसे वो मिक्स कर देते हैं 180 GSM के साथ 160 GSM mix कर देते हैं। मेरे साथ हुआ है, मैं इसलिए कह रहा हूँ। तो आप पहली बात तो किसी वेंडर के ऊपर ट्रस्ट मत कीजिए, that's it. तो ये बात कुछ चीज़ें जो जरूरी आपको ध्यान रखते वक्त, जैसे टर्मिनोलॉजी जो मैंने यूज़ किया था अभी तक कि 180 GSM, 60 GSM क्या होता है, bio wash क्या होता है, प्री श्रिंक, कलर फास्टनिंग। उसके बाद आप किसी भी एक वेंडर के ऊपर ट्रस्ट मत कीजिए, हो सके जितना हो सके वेंडर से मिलिए, कॉन्टैक्ट कीजिए, 5 मिनिमम सैंपल बुलाइए सेम साइज और सेम कलर के, उसके बाद ही आप उस वेंडर को फाइनलाइज कीजिए, उसके अलावा मत कीजिए, क्योंकि आपकी टी शर्ट में सबसे ज़्यादा ह्यूज इन्वेस्टमेंट होती है और वो एक ट्रस्ट फैक्टर बहुत ज़रूरी होता है एक वेंडर का और हमारा, ताकि हम उस पर ट्रस्ट कर सकें और जब 200, 300 या 500, 1000 टी शर्ट बुलाना तो आप इजीली बुला सकें। फिर भी आप अगर इंडिया मार्ट पे जाते हो या फिर ऑनलाइन आपको काफ़ी ऑप्शंस मिलेंगे, वहाँ जाते हो तो आपको सेम चीज़ करना है जो मैं आपको बता रहा हूँ, और होप सो आपसे आप ये चीज़ फॉलो करेंगे, नहीं तो आपका काफ़ी नुकसान होगा। सडनली ट्रस्ट किसी वेंडर पे मत कीजिए। So thank you so much for watching this video. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और लाइक और शेयर करना ना भूलिए। Thank you so much for watching.